तो यहलो गाइज, तो फाइनली हो चुकी थी अपनी गाड़ी लोड दोस्तों और इधरी बिवन्डी पे रुके जाम, भाई ने रुकने को बोला था कि इधरी रुक जाओ, की सुबा का क्या प्र ले तो बिवंडी से आता है, कनेक्टर साड में एक तो बाडा हो के आता है, दोस्तों ये ड्रेक्ट अपना क्या बोलते बोले तो मनोर निकलता है कि बर्डर के हालात पता नहीं कब शुद्रेंगे दोस्तों ये च्यक करो आप लोग जाम बर्डर के हालात तो कभी ने अपनी गाड़ी और इधर पर सामने भाई का होटले तो अब जा रहे हम खाना खाने व्यू चेक करो आप लोग प्रशाद का तो गाइज निकल चुके थे हम पार्किंग से और भीवंडी जा रहा हूं में लोड करने और अपना मानको लिना का पहुंचाओं अभी तो इतर से अपना मुगरा वाला रोड गया राइट साइड में बिल्कुल सीधा भीवंडी के लिए गया भीवंडी ना सिक और अपने र होंगे तो फाइनली भीवंडी आ चुका था मैं तो अपनी गाड़ी लग चुकी की लोडिंग के लिए मतलब कंफर्म हो चुके रिया अपनी लोडिंग आज तीन दिन बाद अपनी गाड़ी लोडिंग के लिए लगी है यह चेक कर सकते आप लोग मेरे पिछे गाड़ी ल अपनी गाड़ी लोड दोस्तों तो करते एक नए व्लोग की शुरुआत हेलो गाइज वेलकम बेक तो अवर यूटूब चैनल मेरा नाम है स्वानू और आप देख रहे है पांड़े ओफिचल 0088 अगर आपने भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल क सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पर आपने क्लिक कर लिया है तो वीडियो को लाइक शेयर कोमेंट जुरूर करें दोस्तों और बाकी वीडियो में एंड तक बने रहे वीडियो बहुत ही रोमान्चक होने वाली है हालो गाइज तो फाइनली हो चुकी थी अपनी गाड़ी लोड दोस्तों और इधरी बिवंडी पर रुके जहम भाई ने रुकने को बोला था कि इधरी रुक जाओ इस सुबा का क्या प्रोग्राम रहता है तो खाना हमने बना लिया था आलू टुमाटर की सबजी भाई ने बनाया आज रुईत भाई ने और आज ने टूल का उदगाटन के आपने छोटे कीचन का हमने मीनी कीचन तो खाना अपना बिल्कुल रेडियो चुका था दोस्तों और अब खालेते खाना और तब खाना खाने के बाद मिलते आप लोगों को दोस्तों जैसिया राम हलो दोस्तों गुड मॉनिंग जैसिया राम कैसे आप सब आई हो आप सब ठीक होंगे तो लोड़ गर के आ चुका था दोस्तों मैंने रेंदर भाई के पास और गाजी अपने लोड़ हो चुकी थी यह चेक कर लो आप लोगर साधरवाल में राथ कोई बालिया था तो अब इदर से निकलेंगे अपना दुसरा माल डालने जा रहा था भाई वो रहते कि चलाजा दुसरा माल डालने तो अब दुसरा माल डाल लेता हूं दोस्तों और उसके बार निकलूंगा इदर से अपना मतलब के भीवंडी जाना है मेरे को ताकि इदर से लोड करेंगे और उसक के सफर में पर आज मोसम कुछ सुवाना हुआ है अपना सुवाना भूले तो बादल आए है आज इधर पर बारिश दीखा रहा है एक बाकी तो अब भगवान जी की इच्छा है होगी तो अच्छी बात ही थोड़ा ठंडा हो जाता मोसम यह देखो बादल ले तो फीवंड़ी से आता है इक इनक्टर साइड में तो वाड़ा हो के आता है यह पारिव के नियाता है दोस्तों यह ड्रेक्ट अपना क्या बोलते बोले तो मनोहर निकलता है कि रोड सिंगल है पर थोड़ा सा टूटा वाया स्टार्टिंग में काम चला है इसका बाथी दोग के रोड़े सारा यह गाउं देखोई देर आप लोग वाँ मैं रोड बे पॉन चुके देम मनोर यह अपना मनोर का व्यू यह अपना च्वारोटी का व्यू तो यह अपना च्वारोटी का व्यू तो च्रोटी आके नहां दो लेंगे क्योंकि आप नहीं पिनी सुपासे दोस्तों फिर गाड़ी लोड करने में पूरा दिन लग्या तो नहीं दोए भी नहीं तो जाके करते हैं सनान ज्यान और उसके बाद से निकलेंगे और आप भी वीडियो में बने रहेंगा निकल चुकेते हम अपना चरोटी से नहांद होके खाना खाके तो आज शाम को हमारा सफर तो पूरी रात भड़ी रहेगा कॉंटीनियू तो नहीं बुर्याल हो गए ते अपने पसीने से पूरे दिन बर नाहीं नहीं ते गाड़ी लोड़ भगरा करी दोसको तो निकल गए थे अपना होटल से खाना करा के शेरे पंजाब से उदर पर वीडियो नहीं पना पाए तो अपना बॉडर पर पहुंचने वाले हैं महराष्ट्रा गुज्रात के यह चक करो आप लोग महराष्ट्रा गुज्रात वाले बॉडर पर पहुंचने वाले हैं बॉडर के हलात पता नहीं कब सुद रहेंगे दोस्कों यह चक करो आप लोग जाम परडर के हलाद तो कभी नहीं सुदर सकते जल्द सुदर जाएंगे जल्ट तो दोस्तों अपना चिकली पॉन चुका था मैं और इदर पर तेल डाल रहा था तेल डालने के बाद निकलूंगा इदर से अपना जियो के पंप पे डाल रहा हूं दोस्तों तेल जड़ा देखते जियो के पंप के अबरेज कैसी है सारे भाई बोल रहे कि अबरेज से यह जियो के पंप की तो तेल डाल दिया था मैंने और अब इदर से निकल रहा हूं एक बार चेक करते हैं तरह कैसी अवरेज है जियो के पंक की क्योंकि जितने भी भाई लोग आपने सब पोर रहे कि जियो के पंक की अवरेज सही है आप एक बार डाल के दुरूर देखो तो निकलता पी दर से दोस्तो आज अपना सफर पुरी राद पर कॉंटिन्यू रहेगा और वीडियो में एंड तक बने रहे वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करें बाकी मिलते आप लोगों को आगे के सफर में और पंडे साब अपने सो गेते स्लिपिंग मुद्रा में चलो जैस याराम दोस्तो तो गाइस फाइनली सूरत पार कर लिया था मैंने अपड़ा का अमरे स्टोल टेक्स से आगा है हूं दोस्तों और रात के भाई बन चुकिया है अभी भी कर्मी देखो आप लोग को तिन यह आए तो आप लोग रात को तीन बज़े भी कुसी ने आ रहे है तुनी करनी है उसको बहुत बुराद है कि इस बाटी व्यू तो दोस्तों अंकले इस बार सीटी ओके आया मंदर से बरूच हो के नहीं तो बाकी बार से ही जाते थे नेशनल लाही एक से इस बार सीटी ओके आया है दोस्तों अपना बरूच सीटी हो के यह नर्मदा जी कबरी जाने वाला है अभी यह बुरूच सीटी काईज जी तरफे अपना रेल्वे स्टेशन है यह और यह सीटी का व्यू और आपके ट्रेट करते हैं व्यू प्यू तो गाईज फाइनली अपना बड़ोधरा मॉंबई एक्स्प्रेस वे पर पहुँच चुके दरहां और हमारे भाई रोरित पांडे यह जग चुके हैं पांडे साफ भी अब यह जग करो आप लोग वड़ोधरा मॉंबई एक्सप्रेस वे अपने चार बिचने को है तीन बच के और अठ थिसमिंट हुए है यह देखी आप एक्सप्रेस तो एक से एक बना दिए गट करेजी तो दोस्तों यह अपना एक्स्प्रेस पे रेस्ट एरिया है तो रेस्ट एरिये पे पहुंच चुके देहां यह चक करो आप लोग गट करीजी ने मतलब कितनी अच्छा शई से बनाया है मतलब टॉयलेट सब्सक्राइब करेंगे और मैं रेस्ट करूंगा फ्रेंट यह चेक करो आप पांडे साथ गाड़ी चलाएंगे और यह अपनी गाड़ी की इतनी हाइट है इस टकर यह चेक करो तो करो दोस्तों अब रोहिद जी करेंगे ड्राइविंग और यहां से आगे कार्योभार संभालेंगे और मैं रेस्ट करूंगा अब यह गड़ी रेस्ट कर लेता हूं क्यूंकि फिस दिन को करमी हो जाती है फिर नीन नी आती तो रोहिद भाई बोरा कि मेरी नीन पूंगा तब मिलते आप लोगों को बाकी यहां से आगे का करवार पांडे जी संभालेंगे वीडियो भी अभी इवन आएंगे बाकी गाडी भी बाही चलाएंगे तो अब देखते है कहां पर निंद कुलती है बाकी सुबा मिलेंगे तब आप लोगों को दोस्तों गुड अपना वडोद्रा मुंबाई एक्सप्रेस वे है तो हेलो दोस्तों गुड मॉनिंग जैस याराम कैसे आप सब आई होप आप सब ठीक होंगे तो सोब चुका था दोस्तों मैं और अपने पांडे जी अभी तक ट्राइब कर रहे थे तो मैं अभी अपने पांडे जी अभी एक बच्चुका दिन का तो चलो दोस्तों अब लंज कर लेते और मिलते आप लोगों को धाबे पहुंच के ज़रा भाई कैसा खाना की लाते बाकी पांडे इसे रिवू लेंगे खाने का अपना गबरु भाई बड़ी तारिफ कर रहा था भाई के खाने की एक नंबर खाना फिलाता है तो चलो जैसी अराम दोस्तों गाई जी अपनी गाड़ी और इधर पे सामने भाई का होटले तो अब जा रहे हम खाना खाने वीव चेक करो आप लोग परशाद का तो दोस्तों लग चुका था खाना हमारा भिंडी मिशाला तो आप खाले पे खाना और खाना खा भाई आज हमने एक नंबर बनाया भाई ने खाना इस भाई का धाबा इधर पर जो अपना उद्यपुर से आते तो कनेक्ट साइड में प्रशाद सेक दो किलो मिटर आगे को शामला जी की तरफ को साथ में पेट्रॉल पंपी बन रहा है यह अपनी गाड़ी पर खाना का के आनन्द आगया दोस्तों एक नंबर खाना खिलाया भाई ने एक नंबर रोटी खाना के भी दू लग रहा है हमने एच्छे साथ चाथ चपातिया खाली थी उसके बाद भी असा लग रहा था कि अभी और खाए मैं भाई को पो रहा था मैंका पेट जैसा भराई नहीं है कु आप सब का स्वालत है पांडे ऑफिश्यल 0028 में तो हम अभी उदेपूर बाइपास में चले है और गर्मी कापी हो रही है जिसकी वज़ा से हमने फ्रेम लगाया एपलैक इससे थोड़ा रहात रहता है गर्मी में यह हमारे ओफिश्यल भाई अभी थोड़ा सुस्ता रहे है यह बुदेपूर बाइपास बुदेपूर को वैसे एक सिटी भी का जाता दा सिटी आप लेक्स दिन के बज़ रहे है ठाई और फुल ऑन कर्मी है मेरे भाई हेलो दोस्तों गूड इवनिंग कैसे आप सब आई होब आप सब ठीक होंगे तो हिम्राज भाई के होटल पे पहुँखे थे दोस्तों हम अपना प्रशाद में फाना खा लिया था तो उधर से आ चुके थे और अब हिम्राज भाई के होटल हो चुके है कि यह हमारी गाड़ी लब गाड़ी दोब गएरा वशिंग करके फ्री हो चुके थे हम और खुद भी नहा के फ्री हो चुके है यह गाड़ी अपनी कि तो चाह पित्टे और फिर निकलेंगे इदर से दोस्तों अ कि दोस्तों निकल चुके थे हम अपने हमराज अपने पांडे जी कहरी ओन चट्टा तो अब रुकें के साणुरिया सेट्षी के मंदिर पे जाके दर्ष्ण करें के साणुरिया सेट्षी के और इस फ्लॉप को भी करेंगे उदर पर इंड नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा फिर आप लोगों को पताई है फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाती है यह चक करो आप लोग व्यू मंगलवाडा का बहुत जाती है और हम दिनेश भाई के दुकान के सामने से गुजर रहे हैं यह सामने आप लोगों को दिख रहा होगा फ्रेंट जियो का पंप उधर पही बस भाई की दुकाने जियो के पंप के साथ प्रेशन आप लोगों के लिए आपन से चुपर कर सकते हैं तो गाइज मंगलवाडा पॉंचुके थे हम और अपना सावर्या सेटी के मंदिर से पीछे खरे इधर पर अपने को गबरु भाई मिलेते जैसियाराम भाई और बाकी भाई ने हमारे को चाय पिलाई यह अपने पंडे भाई इधर पंडे भाई इधर यह ओटल है भाई जैसियार वह जैसिंव हंट जादी हम आये ऑप लोगों को बटा इये बाकी देखके कर दोस्तों यह सामरिया सेट जी के दर्शन जाय fon coming it पर अब जाते हैं अंदर दर्शन करते हैं सेठ जी के और आप लोगों को भी करवाते हैं तो या सेठ जी की आरती हो रही है दूस्तों आगे दर्शन करके हम सेठ जी के और अब इदर से निकलते हैं अब इरोज भाही चलाएंगे गाड़ी अपना बिट्टु भाही के डावे तक उतर से फिर अपनी टर्न चालू होगी तो इस व्लोग को भी करते हैं दोस्तों यही पेंड तो जो चैनल पे नए ओ चैनल को सब्सक्राइब कर ले बाकी जो मेरी वीडियो पहले से देख रहे हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद और बाकी वीडियो को लाइक शेयर कोमेंट ज़रूर करें दोस्तों और अपना प